Hello friends and welcome back to my channel and welcome to my house in London. तो आज इसी का होम टूर मैं आपको कराने वाली हूँ हमारे लंदन के घर का। तो देखिए हमारे लंदन का घर काफ़ी छोटा है, दो बेडरूम वाला घर है ये हाउंसलो में। और इसका प्राइस और ये कैसा है, यहाँ पे फ़्लैट यूजुअली कैसा रहता है वो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ, ठीक है। तो देखिए इस एंट्री होने के टाइम ही ना सबसे पहले यहाँ पे होता है रेडिएटर जो हमें घर में दिखता है। तो आ, पहले तो रेडिएटर होता है, उसके बाद यहाँ पे डोर में आपको यहाँ पे सिक्योरिटी लॉक जो होता है यहाँ पे नीचे में वो रहता है, यहाँ पे इसको लॉक कर लो और वो की होल वो सब दिया जाता है जो ट्रेडिशनल चीज़ें हैं, बट एवरी डोर यहाँ पे हर चीज़ का अपना अलग सिस्टम होता है। और फिर यहाँ पे जैसे मैं बताया रेडिएटर होता है, तो रेडिएटर जो है आपको हर एक जगह, हर एक कोने में, वॉशरूम में, बेडरूम में सब जगह मिलेगा। तो बस इसको आपको ऑन करना होता है, विंटर में ही काम आता है और बाकी टाइम तो आप देख ही रहे हैं मैंने उसको स्टोरेज के ऐसा यूज़ किया हुआ है, तो वही है। और फिर देखिए अनफर्निश्ड घर है तो यहाँ पे स्टोरिंग वाला आइटम मेरे पास ज़्यादा कुछ था नहीं, तो जो है बस उसी से यूज़ करना है। और फिर यहाँ पे ना जैसे ये अपार्टमेंट है तो नीचे से अगर कोई आपसे मिलने आ रहा है या फिर आपको कोई कोरियर पार्सल कुछ डिलीवर होना चाहता है तो वहाँ पे वो लोग ना अपने आपके घर का नंबर डायल करेंगे और फिर आपको यहाँ पे दिखेगा कि कौन आया हुआ है, ठीक है। तो आप उस हिसाब से आप देख सकते हो कि उनको अंदर आन बुलाना है कि नहीं। और वहाँ पे जो फर्स्ट एक डोर होता है वो ओपन हो जाता है, उसके लिए ना आपको यहाँ पे एक की वाला जो सिंबल दिख रहा है ना, तो बस उसी को प्रेस करना होता है और नीचे वाला जो डोर है वो ओपन हो जाएगा और फिर वो अंदर आ सकते हैं।
ठीक है, तो वो है। और फिर इस घर में यहाँ पे हमेशा सभी घर में एक स्टोर रूम दिया जाता है। तो ये वाला जो मेरा घर है ना, ये दो बेडरूम हाउस है और देखिए यहाँ पे स्टोर रूम दिया जाता है। तो जैसे ये स्टोर रूम है तो प्लीज़ don't mind, यहाँ पे सब कुछ ऐसे ही इधर उधर बहुत सारे सामान है स्टोर रूम में। तो देखिए स्टोर रूम में भी ना कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे लगाए हुए हैं इलेक्ट्रिक के रिलेटेड, और इंटरनेट का भी ना कुछ वायर्स यहाँ पे राउटर लगा हुआ है। तो वो सब ऑलरेडी आजकल नए फ्लैट्स में बने हुए मिलते हैं इस टाइप की चीज़ें। देखिए एयर वेंट रहता है और एयर वेंट क्या होता है मैं आपको दिखाऊंगी थोड़ी देर से। तो ये हो गया स्टोर रूम। तो ये है हमारा एंट्री वाला एरिया, ठीक है। अब आते हैं हम लोग लिविंग एरिया में। देखिए ये है लिविंग एरिया, तो काफ़ी बड़ा है और लिविंग एरिया में ही ना एक बालकनी दिया हुआ है वहाँ पे। तो यूजुअली दो बेडरूम के घर में आपको एक बालकनी तो पक्का ही रहता है, किसी किसी घर में दो बालकनी रहता है, जैसे हमारे घर में दो बालकनी है। तो अगर आपके पास बालकनी नहीं दिया तो आपको दो एक्स्ट्रा स्टोर रूम दिया जाता है। तो देखिए यहाँ पे लिविंग रूम में भी रेडिएटर दिया हुआ है, देखिए।
और यहाँ पे दो रेडियस, एक यहाँ पे एक वहाँ पे, तो ऐसे हर एक जगह पे ना एक एक रेडिएटर दिया हुआ है, क्योंकि विंटर बहुत ज़्यादा, विंटर के टाइम में काफ़ी ठंड पड़ जाती है ना, तो उस टाइम पे ज़रूरत पड़ता है। तो देखिए ये है बालकनी, और बालकनी काफ़ी बड़ा है, लेकिन हम लोग इसको ज़्यादा यूज़ नहीं करते क्योंकि यहाँ पे पिजन का जो प्रॉब्लम है ना बहुत ज़्यादा है, तो जिसकी वजह से हम लोग ज़्यादा यूज़ नहीं कर पाते हैं। और पिजन को अवॉइड करने के लिए हमने वो पिजन नेट्स भी लगाए हुए हैं, तो वो सबका प्रॉब्लम बहुत है ये हाउंसलो एरिया में। और देखिए यहाँ पे ये अनफर्निश्ड हाउस है, तो अनफर्निश्ड का मतलब ये है कि आपको फर्नीचर नहीं मिलेगा इस घर में। जो भी घर आपको अनफर्निश्ड आप लोगों से फर्नीचर नहीं है। तो ये सब फर्नीचर जो आप देख रहे हैं, डाइनिंग टेबल, चेयर, वो सोफ़ा, ये वाला सोफ़ा, या फिर ये इस टाइप का ड्रॉज़ है, ये सब हमने एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन, तो वो काफ़ी फेमस है पूरे यूके में। और ज़्यादातर लोग जो यहाँ पे शॉर्ट टर्म के लिए आते हैं, या फिर अगर लॉन्ग टर्म के लिए भी हो, आप ज़्यादा नया एक्सपेंसिव वाला नहीं खरीदना चाहते हो तो आप ये वाले ख़रीद सकते हो, काफ़ी अच्छे होते हैं। और उनके पास सेकेंड हैंड प्रोडक्ट ही रहते हैं, वो डोनेशन करते हैं लोग उनके पास, और वो लोग क्या करते हैं, वो डोनेशन लेके उसी को कम प्राइस में दूसरे लोगों को बेचते हैं। तो देखिए ये हमारे पास दो सोफ़ा है, ये हमने चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन से लिया। और इनफैक्ट मेरे घर में जो भी फर्नीचर है वो सब हमने वहीं से लिया है, जैसे कि टीवी स्टैंड, ये सब हमने वहीं से लिया है। तो यहीं पे छोटा सा मैंने एक पूजा एरिया बना दिया है अपना, और उसी पे मैं रख के अपना पूजा कर लेती हूँ। तो देखिए अब आते हैं हम लोग किचन सेक्शन में। देखिए किचन में आपको ये किचन जो होता है सेमी फर्निश्ड होता है। सेमी फर्निश्ड का मतलब कि क्या है कि आपको सब अप्लायंसेस मिलेंगे, जैसे कि आपको माइक्रोवेव मिल रहा है, इंडक्शन मिल रहा है, अवन मिल रहा है, ठीक है, और आपको वॉशिंग मशीन मिलेगा। ये वाला देखिए, ये वॉशिंग मशीन भी आपको सभी जगह पे ये मिलता है। तो किचन में ये फैसिलिटीज़, चाहे वो फर्निश्ड घर हो या अनफर्निश्ड घर हो, ये तो रहता ही रहता है। और अगर दो बेडरूम का घर है तो ज़्यादातर घरों में ये डिश वॉशर दिया जाता है। यूजुअली uh, एक बेडरूम में नहीं दिया जाता, लेकिन मेरे ख्याल से आजकल जो घर बन रहे हैं नए फ्लैट्स यूके में, शायद उसमें डिश वॉशर का फैसिलिटी रहता है। यहाँ पे सब आपको इनबिल्ट कबर्ड्स हैं, देखिए सब कबर्ड मिलेगा अच्छे से बना हुआ, शेल्फ बना हुआ, चिमनी है, देखिए ये है चिमनी यहाँ पे, और चिमनी को कवर करके उन्होंने यहाँ पे एक अच्छा सा कबर्ड बनाया हुआ है जो अच्छा खासा, और ये सब कुछ मुझे दिया हुआ था, ये वाला बना हुआ रैक, तो मुझे इसलिए कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है उसमें। देखिए सब में रैक है, मतलब इतना ज़्यादा भी स्टोरेज एरिया नहीं है। ऐसा ऐसा देखने में लग रहा है कि ना कि बहुत ज़्यादा स्टोरेज एरिया दिया है, लेकिन वो कभी कभी इतना भी स्टोरेज एरिया ना हम लोग को कम पड़ जाता है। फिर देखिए आपको यहाँ पे ना इस घर में मुझे स्पून्स और स्पाइस सब चीज़ रखने के लिए, बर्तन रखने के लिए मुझे ये जगह भी मिला था सब कुछ। तो देखिए किचन काफ़ी अच्छा बनाया हुआ है, ये एक ओपन किचन का इन लोगों का थीम है यहाँ पे पूरा। ओपन किचन रहने से क्या होता है ना कि हमें अपना घर और थोड़ा बड़ा लगता है, और ओपन किचन तो बहुत सही होता है क्योंकि ना आप लोगों से इंटरेक्ट कर सकते हो, अच्छे से आप सोशलाइज कर सकते हो। फिर आपको फ्रिज मिलता है, रेफ्रिजरेटर पूरा ऐसा रहेगा पूरा, और ऊपर में रेफ्रिजरेटर है, फ्रिज है, और नीचे में आपको यहाँ पे फ्रीजर फ्रीज़र वाला सेक्शन रहता है। तो ये इतना बड़ा फ्रिज तो आपको मिलेगा ही मिलेगा कोई भी लंदन या यूके के घर में आप जाओगे। फिर एक एक्स्ट्रा स्टोरेज एरिया दिया हुआ है यहाँ पे, तो ये होता है बॉयलर, ठीक है। तो इस बॉयलर को देखिए, अभी तो ये बॉयलर ऑफ है क्योंकि हम लोग को वो रेडिएटर ऑन नहीं करना है, लेकिन विंटर में आपको इसको ऑन करना पड़ेगा। जैसे ये वाला जो रेडिएटर वाला जो सिंबल है, देखिए अभी ये इस पे है, मतलब नल के सिंबल पे है, टैप के सिंबल पे है, मतलब कि वो नल में गर्म पानी आता है। अगर आप इसको ऑफ कर दोगे तो गर्म पानी नहीं आएगा और शावर में भी आपको गर्म पानी नहीं आएगा। तो ये इसको तो आपको ऑन रखना ही रखना है। और फिर विंटर में आपको रेडिएटर वाला जो सिंबल है ना, उस पर आपको इसको बस ऐसे चेंज कर देना है। इससे क्या होगा कि आपका रेडिएटर भी गर्म रहेगा और आपको विंटर में ठंडा भी नहीं लगेगा। और ये रेडिएटर्स में टेम्परेचर कंट्रोल करने का भी रहता है। देखिए ये वाला ऐसा आपको जितना चाहिए, अगर हाई चाहिए तो आप इसको फाइव पे कर दो, और अगर लो चाहिए तो वन या टू पे आप इसको कर सकते हो। और एक चीज़ मैं बता दूँ, ये जो रेडिएटर का टेम्परेचर कंट्रोल करने का और एक चीज़ भी होता है, इसको बोला जाता है थर्मोस्टेट, I think इसको यही बोला जाता है। और इसको भी ना रहता है इसको कंट्रोल करने का। तो आज ना अभी देखिए मैंने वीडियो अभी इसलिए लिया क्योंकि बच्चे नहीं हैं घर पे, और बच्चे जब घर पे नहीं रहते तो घर थोड़ा सा नीट लगता है, और जैसे ही बच्चे आ जाते हैं ना घर पे तो सब इधर उधर हो जाएगा और वीडियो लेने का कोई मतलब ही नहीं है फिर। तो देखिए ये है हमारा लिविंग रूम, और इस घर का जो Rent है जो हम लोग पे करते हैं वो कुछ अराउंड है फिफ्टीन फिफ्टी जी बी पी, ठीक है। तो ये हम लोग पर मंथ पे करते हैं। काफ़ी एक्सपेंसिव है, लेकिन आजकल इससे भी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गया है, टू टू थाउजेंड पाउंड्स तक भी चला गया है और काफ़ी एक्सपेंसिव हो गया है रेट अब घर नो यूके में, लंदन में काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गया है। तो देखिए दो बेडरूम है, तो यहाँ पे आपको ज़्यादातर घरों में ना दो बाथ वॉशरूम तो दिया ही जाता है। तो फॉर एग्ज़ाम्पल ये एक वॉशरूम है, एक वॉशरूम आपको बाथटब दिया जाएगा, बाथटब वाला वॉशरूम रहता है, उसमें बाथटब है, वॉश बेसिन है और टॉयलेट एरिया है। तो ये सब तो आपको रहेगा ही रहेगा।
चलते हैं हम लोग बेडरूम की तरफ। तो यहाँ पे दो बेडरूम है, देखिए एक यहाँ एक यहाँ। तो ये ये वाला जो बेडरूम है समझिए कि मास्टर बेडरूम है और ये वाला चिल्ड्रंस बेडरूम है। तो देखिए मास्टर बेडरूम में भी काफ़ी बड़ा है, मतलब ये घर लंबा है तो इसलिए लंबाई में ये बहुत बड़ा है ये घर, ठीक है। तो ये सब बेड और ये जो फर्नीचर आप देख रहे हो, ये हैंगर्स, ये वाले, ये सब हमने ब्रिटिश आर्ट फाउंडेशन से ही लिया था। और जब भी हम लोग ये घर छोड़ के जाएंगे, कहीं अगर समझिए कि हम लोग यहीं से लंदन से ही चले जा रहे हैं, तो वैसे टाइम पे हम वापस ब्रिटिश आर्ट फाउंडेशन को ही उनको दे के वापस चले जा सकते हैं। तो देखिए ये दो बेड्स यहाँ पे लगे हुए हैं। फ़ैन ऑब्वियसली यहाँ के घरों में फ़ैन नहीं होता है, देखिए इस कहीं भी सीलिंग में फ़ैन नहीं दिखेगा आपको, तो आपको इस टाइप का एक फ़ैन तो ज़रूरी ख़रीदना पड़ेगा। और मैं आपको बता रही थी एयर वेंट के बारे में, वो होता है एयर वेंट जिसमें से फ्रेश एयर आता है। और देखिए ये है खिड़की, यहाँ पे इतना बड़ा सा विंडो, आपको सब यहाँ पे ग्लास विंडोज़ ही मिलेंगे, बस आपको ऐसे ओपन कर लेना है। किसी किसी घर में पूरा ओपन होता है, किसी किसी घर में इतना ही ओपन होता है। तो मेरे घर में बस ये इतना ही ओपन होता है, दोनों विंडोज़ भी। और इस घर में ब्लाइंड्स दिए हुए हैं, ये वाले ब्लाइंड्स, बस यहाँ पे इसको आपको ऊपर नीचे खिसकाना पड़ता है। तो ये कुछ आप इसको निकाल के वॉश ये सब नहीं कर सकते आप। तो आपके घर में अगर कर्टन्स दिए हुए हैं तो आप उसको वॉश कर सकते हो। तो देखिए ये वाले साइड में भी ऐसे ही ब्लाइंड्स दिए हुए हैं और ग्लास वाले विंडोज़। और इस बेडरूम में भी रेडिएटर दिया हुआ है। और फिर बेडरूम्स में यहाँ पे एक प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे कारपेट दिया हुआ है, तो दोनों बेडरूम्स में कारपेट दिए हुए हैं। कारपेट देने का प्रॉब्लम ये हो जाता है कि अगर आपके पास ऑप्शन है तो आप लोग, मैं यही रिकमेंड करूँगी कि आप लोग कारपेट वाला घर मत लीजिए, क्योंकि बहुत प्रॉब्लम हो जाता है, बहुत आपको मेंटेन करना पड़ता है, स्पेशली अगर बच्चे हो ना घर में तब तो बहुत ही प्रॉब्लम हो जाता है। तो आपको बिना कारपेट वाला भी घर मिलेगा, आपको ये वुडन फ्लोरिंग वाला घर मिलेगा। ये जो वुडन फ्लोरिंग ही ज़्यादातर घरों में यहाँ रहता है वो सबसे बेस्ट है साफ़ करने के लिए। तो ये है। और इस बाथरूम में सॉरी इस बेडरूम में और एक वॉशरूम दिया हुआ। तो एक होता है आपका बाथटब वाला वॉशरूम और एक होता है शावर वाला बाथरूम। तो उसमें भी ये शावर वाला बाथरूम थोड़ा सा छोटा रहता है साइज़ में, शावर का एरिया, वॉश बेसिन और टॉयलेट एरिया। और और आपको ना यहाँ पे भी रेडिएटर दिया जाएगा, इस पर आप अपने टॉवल्स टांग सकते हो, कपड़े सुखा सकते हो, या फिर क्योंकि you know washroom में भी आप जाते हो ना तो आपको ठंडा लग जाता है विंटर में, तो आप उस टाइम पे भी इसको आप ऑन करके रख सकते हो। फिर आते हैं हम लोग चिल्ड्रंस बेडरूम में। देखिए यहाँ पे भी एक बेड है, एक स्टडी टेबल है और वहाँ पे एक डेस्क है और वहाँ पे एक छोटा सा बालकनी दिया हुआ है। तो मैं सच बताऊँ तो बालकनी तो उतना यूज़ आता ही नहीं है, क्योंकि एक तो लंदन में ना बाहर में कपड़े सुखाना अलाउड नहीं है, स्पेशली अगर आप मेन रोड के साइड में हो तो आप कपड़े वपड़े सुखा नहीं सकते। और हम जिस एरिया में रहते हैं ना हाउसलो में, वहाँ पे पिजन का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है, तो जिसकी वजह से मैं हार्डली यूज़ करती हूँ। और क्योंकि फिर बार बार उसको साफ़ करो, वो सब बहुत बड़ा एक हेडेक हो जाता है। आप जानते ही हैं कि लंदन में आपको सब काम अपने आप ही करना पड़ता है, तो वो मतलब <laughs> अब बहुत मेहनत वाला काम हो जाता है। तो ये सब जो भी आप फर्नीचर देख रहे हो, ये सब हमने ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन से ही लिया हुआ है। तो ये एक छोटा सा बेडरूम है, चिल्ड्रंस बेडरूम, देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। तो घर तो काफ़ी अच्छा है यहाँ पे। देखिए लाइट्स का जो है यहाँ पे ऐसे रहता है, बस आपको प्रेस करना है, आपका लाइट ऑन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए प्लग्स का मैं दिखा दूँ, ये वाला तो होता ही है, और ये आपको यूएसबी या ब्लूटूथ जो यूएसबी चार्जर होता है ना, वो आपको मिलेगा कहीं कहीं पे, तो ये भी काफ़ी यूज़फुल होता है, तो ये मिल जाएगा आपको यहाँ पे। तो फ्रेंड्स यही था मेरे छोटे से लंदन के में घर का एक टूर, और आई होप आप लोगों को ये अच्छा लगा हो। इसके रिलेटेड आपके पास कोई भी डाउट्स है तो ज़रूर मुझे आप कमेंट कीजिए और मैं आपके सभी क्वेश्चंस को आंसर करने की कोशिश करूँगी। तो चलिए वीडियो पर मैं यहीं एंड करती हूँ। Do like and subscribe to my channel. See you soon next time. Good bye.